अनेक चीज़ों में उन्हें भी शामिल किया, उनके विचारों का लाभ उठाया और उनको उनकी राय भी बहुत चीज़ों पर ली है। वैसे वो तो अनेक विषयों के जानकार थे और वैचारिक रूप से वो एक कम्युनिस्ट थे, लेकिन फिर भी उनका रिश्ता ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिन पार्टी के नेताओं के साथ नहीं था। वो सब के साथ एक अलग तरह से संबंध रखते थे और बिहार के विकास को लेकर के, बिहार के लिए क्या किया जाना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में उनकी अपनी एक राय रहती थी। तो हम लोगों ने तो काफ़ी कुछ किया और उनका जब देख रहे थे कि इनका जो अप्रोच है, इनका जो इनकी जो जानकारी है, इसको देखते हुए हम लोगों ने यहाँ भी, आप सब जानते ही हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर सब काम कराना शुरू किया था। जो आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार आठ से ये इसका बनना शुरू हुआ बिहार में और उनकी मदद से ही ये तैयार हुआ। और चूंकि आदरी में काम देखते थे तो सिर्फ आदरी से ये काम नहीं चल सकता था, उन्हीं के साथ परामर्श के साथ हम लोगों ने Centre for Economic Policy and Public Finance गठित किया और उसी में आर्थिक नीति और, और लोक वित्त केंद्र इसको कहेंगे। और ये हर साल आर्थिक सर्वेक्षण तो तैयार किया ही जाता है, लेकिन लोक वित्त की नीतियों के बारे में, अन्य सभी चीज़ों के बारे में कि क्या किस प्रकार से होना चाहिए, इसके बारे में उनकी राय मिलती थी। तो एक बहुत उनकी भूमिका रही हम लोगों के साथ। और आप जानते हैं कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, इसको लेकर के हम लोगों ने काफ़ी अभियान चलाया। तो विशेष राज्य के दर्जा पर भी उन्होंने बहुत सारी बातें कही और उस पर अपनी बातें तो कही ही। और उसके बाद जो उस समय जो यू पी ए की सरकार थी, तो जहाँ तक मुझे स्मरण था दो हज़ार तेरह में कमेटी बनी और उसमें जो कमेटी बनी रघुराम राजन कमेटी बनी और उसमें उन लोगों ने कहा तो बिहार की तरफ से और हम लोगों ने अपनी तरफ से उसमें Shaibal Gupta जी को ही शामिल किया एक सदस्य के रूप में। और आज जितने लोग उनके बारे में जितनी अच्छी अच्छी बातें कह रहे हैं सब जगह के लोग, इन सब लोगों को हम तो यही आग्रह करेंगे आदरी को कि एक प्रिंट जरूर कर लीजिए एक साथ, ताकि नई पीढ़ी को मालूम हो। और देखिए आज के नई पीढ़ी को सब चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए। आज जितने लोग बोल रहे हैं सबका पूरा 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 का पूरा अनुभव है। हमारा यही आग्रह होगा कि नई पीढ़ी के लोगों को एक एक चीज़ की जानकारी हो, आज बहुत ज़रूरी है। इन दिनों जो एक दौर चला है, एक तरफ तो बहुत अच्छा काम होता है और एक तरफ काम बुरा होता है। तो एक जो चल रहा है दौर, ऐसी स्थिति में नई पीढ़ी के बीच में इन बातों को ज़रूर बताना चाहिए। और सोशल मीडिया के दौर में जो एंटी सोशल एक्टिविटीज हो रही है, सोशल मीडिया का एक पॉजिटिव काम भी है और एक निगेटिव काम भी होता रहता है उसके माध्यम से, तो ये सब चीज़ तो जानते हैं कि सब कुछ चलता रहता है। ऐसी स्थिति में हम यही आग्रह करेंगे और हम लोगों का जो भी सहयोग अपेक्षित होगा हम लोगों का सहयोग मिलेगा, क्योंकि उनके विचारों को नई पीढ़ी के लोगों तक पहुंचाने के लिए ज़रूर इन सब चीज़ों को एक साथ प्रसारित कर, करिए और लोगों को जब पता चलेगा, और इतने लोग, इतने बड़े बड़े लोग, इतने विशेषज्ञ लोग हम सब लोगों का देख रहे हैं।